तो अब हमें ड्राई फ्रूट्स के टाइप स्टडी करना है। तो ऑलरेडी हमने पिछले वीडियो के अंदर सिंपल फ्रूट का मतलब आपको बताया हुआ है। सिंपल फ्रूट मतलब ऐसे फ्रूट जो कि एक अकेले फूल के मोनोकार्पेलरी या फिर पॉलीकार्पेलरी सिनकार्पस ओवरी से बनते हैं। They are the simple fruits, right. और इसे हमने आगे क्लासिफाई किया था on the basis of nature of the pericarp, यानी जब फ्रूट मैच्योर हो जाए तो उस वक्त उसकी जो पेरिकार्प है वो अगर ड्राई है तो वह है सिंपल Dry Fruit, और अगर वो पेरिकार्प मैच्योरिटी के वक्त फ्लैशी है तो वह है फ्लैशी सिंपल फ्रूट। तो सिंपल Dry Fruit को हम आगे क्लासिफाई कर सकते हैं ऑन द बेसिस कि ये जो पेरिकार्प है मतलब फ्रूट वॉल है, जब फ्रूट मैच्योर हो जाता है तब ये बर्स्ट होती है या नहीं, उसके बेसिस पर तीन टाइप के सिंपल Dry फ्रूट्स है। पहला है Dehiscent फ्रूट, जिसे कैप्सुलर फ्रूट भी कहा जाता है। दूसरा है इनडिहाइसेंट फ्रूट, जिसे अकेनियल फ्रूट कहते हैं। और तीसरा सिजोकार्पिक फ्रूट है, जिसे आप स्प्लिटिंग फ्रूट भी कह सकते हैं। तो पहले हम देखेंगे Dehiscent फ्रूट यानी कि कैप्सुलर फ्रूट क्या है और उसके types क्या है। तो Dehiscent फ्रूट जैसे कि नाम बता रहा है, ये ऐसे फ्रूट है जो मैच्योर होने पर इनकी जो फ्रूट वॉल है वो डिहाइस कर जाती है, वो है Dehiscent फ्रूट, यानी कि वो नेचुरली बर्स्ट करती है फ्रूट वॉल। तो अब ये जो Dehiscent फ्रूट है वो पांच टाइप के है और इनका क्लासिफिकेशन किया जाता है on the basis of mode of dehiscence of the fruit wall. अगर आप में से कोई B.Sc Agriculture के स्टूडेंट्स हो या फिर कोई Agriculture से रिलेटेड है, यानी जिसके यहाँ खेती है या वो कुछ खेती में ध्यान देता हो, तो उसके उसे पता होगा कि कुछ क्रॉप्स ऐसे हैं कि जिन्हें हमें मैच्योर होने के पहले ही हार्वेस्ट कर लेना पड़ता है। यानी जो मैच्योरिटी सिम्टम्स दिखते हैं उस क्रॉप के, उसके पहले ही वो क्रॉप हार्वेस्ट करना ज़रूरी होता है, क्योंकि अगर आप उसे मैच्योर होने दें या फिर थोड़ा और टाइम रुके तो वो जो फ्रूट है वो बर्स्ट कर जाएगा नेचुरली और उसमें से सीड्स जो है वो बाहर गिरना शुरू हो जाएंगे, तो इसकी वजह से आपका लॉस होगा। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपको मस्टर्ड का क्रॉप पता है तो उसके अंदर आपको मैच्योर होने से पहले ही उस क्रॉप, क्रॉप को हार्वेस्ट कर लेना होता है, क्योंकि अगर आप रुक गए और वो जो फली है मस्टर्ड की वो मैच्योर होने के बाद में नेचुरली बर्स्ट होना शुरू हो जाती है, फूटना शुरू हो जाती है और उसमें से मस्टर्ड के दाने पूरे बाहर निकलना शुरू हो जाते हैं। उसी तरह तिल्ली यानी सिसेमम, उसके अंदर भी यही प्रॉब्लम है कि अगर मैच्योर हो जाए क्रॉप और थोड़े दिन आप रुक जाए तो नेचुरली वो जो फली है वो अपने आप फूट कर उसमें से तिल्ली के दाने बाहर गिरेंगे। उसी तरह चना यानी कि ग्राम या फिर पी मतलब मटर, उसमें भी यही प्रॉब्लम है। तो ये क्रॉप्स ऐसे हैं कि जिनके लिए आपको मैच्योरिटी के पहले ही हार्वेस्टिंग कर लेनी पड़ती है।
तो डिहाइसेंट फ्रूट्स के अंदर पहला टाइप है Legume, जिसे पॉड भी कहते हैं। ये जो Legume होता है वो ऐसे फ्लावर से डेवलप होता है जिसके अंदर मोनोकार्पेलरी और यूनिलॉक्यूलर सुपेरियर ओवरी हो। मतलब मोनोकार्पेलरी है तो वो सिंपल ही फ्रूट हो गया, राइट। सुपेरियर ओवरी है वहां पर, मतलब बचे हुए जो तीन फ्लोरल वर्ल्स है वो गाइनोशियम से नीचे है, मतलब हाइपोगाइनस कंडीशन है, और एक ही कंपार्टमेंट है, मतलब यूनिलॉक्यूलर कंडीशन है। और यहाँ पर जो Placentation होता है Legume वाले फ्रूट के अंदर वो होता है मार्जिनल Placentation. तो मार्जिनल Placentation से अगर आपको याद आ रहा हो तो हमने जो मटर की फली थी वो वहाँ पे आपको एग्जाम्पल दिया था, कुछ इस तरह से हमने वो ड्रॉ की थी और उसके ऊपर मार्जिन्स के ऊपर फ्रूट्स, सॉरी मार्जिन के ऊपर सीड्स अटैच्ड है, यानी ओव्यूल्स अटैच्ड है। तो मार्जिन कैसे बनती है, उसके जो वेंट्रल सूचर्स होते हैं वहाँ पर जो प्लासेंटा है वो एक रिज बनाता है और इस रिज के ऊपर ये ओव्यूल्स अरेंज्ड होते हैं जो आगे चलकर सीड बनाते हैं, राइट। तो यहाँ पर मार्जिन्स पर अटैच्ड है आपके सीड। और ये जो Legume होता है, ये फ्रूट जो होता है वो बर्स्ट कैसा करता है, तो वो दोनों भी जो एंड्स होते हैं, दोनों भी सूचर्स होते हैं, वहां से वो बर्स्ट करता है from apex to the base. ये ध्यान रखिए, दोनों भी सूचर से बर्स्टिंग होगी और बर्स्टिंग का डायरेक्शन रहेगा from apex to the base legume के अंदर। इसका एग्जाम्पल है पाइसम सैटिवम, मतलब पी। दूसरा एग्जाम्पल है ग्राम। अब दूसरा टाइप है फॉलिकल। तो फॉलिकल भी Legume की तरह ही मोनोकार्पेलरी, यूनिलॉक्यूलर और सुपेरियर ओवरी से डेवलप होता है। तो इसमें फर्क क्या है, जो फॉलिकल है वो सिर्फ एक ही सूचर से, यानी एक ही एंड से, वेंट्रल सूचर से ये बर्स्ट होना शुरू होता है, स्प्लिट होना शुरू होता है। जबकि Legume में हमने कहा था कि दोनों भी सूचर से, दोनों भी एंड से स्प्लिट होता है, अपेक्स से बेस की तरफ जाता है Legume में। और फॉलिकल में ध्यान रखिए Legume की तरह ही है, सिर्फ बर्स्टिंग जो है, डिहाइसेंस जो है, स्प्लिटिंग जो है, वो सिर्फ एक ही सूचर यानी कि वेंट्रल सूचर से ही होती है। Follicle type of dehiscent dry fruit आपको देखने को मिलेगा लार्क स्पर के अंदर और कैलोट्रॉपिस के अंदर। अब तीसरा है Siliqua टाइप ऑफ फ्रूट। अगर आपको जो पेरिफेरल Placentation है वो याद आ रहा होगा तो उसके अंदर हमने ये सिलिक्वा वर्ड यूज किया था। उसके अंदर हमने एग्जाम्पल क्या दिया था, मस्टर्ड, राइट। तो वो बायलॉक्यूलर सिनकार्पस ओवरी से बना होता है और शुरुआत में वो यूनिलॉक्यूलर ही है ऐसा हमने कहा था, लेकिन बाद में वहाँ पर एक फॉल्स सेप्टम बनता है जिसे हमने रेप्लम कहा था, जो हम यहाँ पर रेड कलर से ड्रॉ कर रहे हैं, और इस रेप्लम के ऊपर ही सीड्स अरेंज्ड होते हैं, ये हमने कहा था, राइट। तो यहाँ पर पूरे रेप्लम पे आपको सीड्स दिखेंगे। तो जो सिलिक्वा है ये बायकार्पेलरी सिनकार्पस ओवरी से बनता है और यहाँ पर शुरुआत में यूनिलॉक्यूलर ही होती है ओवरी, लेकिन बाद में ये जो फॉल्स सेप्टम यानी रेप्लम बनता है वो उसे बायलॉक्यूलर कर देता है और इस रेप्लम पर अरेंज्ड होते हैं सीड्स, यानी यहाँ पर सिलिक्वा टाइप ऑफ फ्रूट के अंदर आपको पेरिफेरल Placentation देखने को मिलेगा। पहले दो में आपको मार्जिनल Placentation दिखा और मोनोकार्पेलरी थी ओवरी, यहाँ पर बायकार्पेलरी सिनकार्पस है और पेरिफेरल Placentation है। अब सिलिक्वा के अंदर भी जो बर्स्टिंग होती है वो दोनों सूचर से ही होती है, लेकिन यहाँ पर बेस से अपेक्स की तरफ होती है बर्स्टिंग, स्प्लिटिंग सिलिक्वा के अंदर। Legume के अंदर हमने कहा था दोनों सूचर से होती है, लेकिन अपेक्स से बेस के अंदर। फॉलिकल में सिर्फ वेंट्रल सूचर से होती है बर्स्टिंग। सिलिक्वा के अंदर जो स्प्लिटिंग होती है वो दोनों सूचर से होती है, लेकिन बेस से अपेक्स की तरफ, यानी Legume से उल्टा है यहाँ पर। और ये बायकार्पेलरी सिनकार्पस ओवरी से बना है, राइट। सिलिक्वा का जो फ्रूट होता है ना वो लॉन्ग और नैरो होता है, ये याद रखिएगा आप। और सिलिक्वा का एग्जाम्पल है मस्टर्ड। अब है Silicula. Silicula सिलिक्वा की तरह ही है, यानी बायकार्पेलरी सिनकार्पस ओवरी से ही बना है। बर्स्टिंग का पैटर्न भी सेम है। फर्क ये है कि जो Silicula होता है उसका फ्रूट शॉर्ट और ब्रॉड होता है। जैसे हमने सिलिक्वा के अंदर कहा था कि इसका जो फ्रूट होता है वो लॉन्ग और नैरो होता है, लेकिन Silicula का जो फ्रूट होता है वो शॉर्ट और ब्रॉड होता है। Silicula के एग्जाम्पल आप याद रखिएगा, शेफर्ड्स पर्स मतलब कैप्सेला बर्सा पेस्टोरिस, और दूसरा एग्जाम्पल याद रखिएगा कैंडी टफ्ट मतलब आइबरीज। इनके अंदर Silicula टाइप ऑफ फ्रूट है। अब आखिरी टाइप है Dehiscent फ्रूट का, जिसे कहते हैं कैप्सूल। ये जो कैप्सूल होता है ये मल्टी चेम्बर्ड फ्रूट है। ये बनता है पॉलीकार्पेलरी सिनकार्पस ओवरी से। ये मल्टीलॉक्यूलर है, इसलिए इसके अंदर आपको चेम्बर्स दिखेंगे। अब इस कैप्सूल फ्रूट के भी आगे हम types देख सकते हैं depending on the mode of dehiscence. तो पहला है आपका पोरोसिडल। अब पोरोसिडल कैप्सूल, नाम ही इसका एक्सप्लेन कर रहा है कि ये फ्रूट कैसा होगा। तो सपोज ये है वो आपका पोरोसिडल कैप्सूलर फ्रूट। अब इस फ्रूट के अंदर आपका जो सीड है वो डिहाइस कैसा करता है, तो यहाँ पर पोर्स बनते हैं।
जब ये मैच्योर हो जाएगा फ्रूट तो यहाँ पर पोर्स बनेंगे और इस पोर्स में से यानी छेद में से बाहर निकलेंगे सीड। तो जब कभी भी आप इस फ्रूट को हिलाओगे ज़ोर से तो इन छेद में से ये बाहर निकल जाएंगे, या फिर अगर हवा के फोर्स से ये पौधे हिले, ये फ्रूट हिले, तो इनके इस छेद में से निकल जाएंगे वो सीड बाहर। तो इसको कहते हैं सेंसर मैकेनिज्म, यानी इस फोर्स के वजह से, हिलने के वजह से सीड में से, सीड जो है वो फ्रूट में से छेद से बाहर निकल जाते हैं, उसे कहते हैं सेंसर मैकेनिज्म। और इस टाइप के फ्रूट, पोरोसिडल टाइप के कैप्सूलर फ्रूट आपको पेपेवर में देखने को मिलेंगे। अब दूसरा है पिक्सीडियम कैप्सूल, उसे ही पिक्सिस कैप्सूल भी कहते हैं। जो Pyxidium कैप्सूल है वो कुछ इस तरह से है। सपोज ये है आपका वो फ्रूट, अब उसके अंदर बर्स्टिंग होती है उसकी लीड ओपन होने से, मतलब ये है समझ लो उसकी लीड, यानी ढक्कन खुल गया और ढक्कन खुलने की वजह से जो सीड है वो बाहर निकल जाते हैं, यानी जो लीड है वहाँ से बर्स्टिंग होती है और वहाँ से पूरे के पूरे सीड बाहर निकल जाते हैं। जो Pyxidium टाइप ऑफ कैप्सूल है वो आपको पोर्चुलाका के अंदर देखने को मिलेगी। अब तीसरा है वैल्व्यूलर कैप्सूल। वैल्व्यूलर कैप्सूल के अंदर जो डिहाइसेंस होता है वो लॉन्जिट्यूडनल स्लिट्स से होता है। फॉर एग्जाम्पल ये जैसे भिंडी आपने अगर देखी होगी, ओकरा या लेडीज फिंगर हम जिसे कहते हैं, कुछ इस तरह से है वो, मैं ड्रॉ करने की कोशिश कर रहा हूँ। अब इस भिंडी को अगर आप झाड़ पे मैच्योर होने दें और मैच्योर होने के बाद में आप अगर उसे देखें तो ये सारे के सारे जो वॉल्स है, यानी कि ये कंपार्टमेंट्स जो है, इनकी ये जो बॉर्डर पर जो लाइन है वहाँ पर स्लिट आएगी और वो पूरी की पूरी खुल जाएगी। तो कुछ इस तरह से दिखेगा अब वो। तो कुछ इस तरह से स्प्लिट हो जाएंगे हर कंपार्टमेंट्स। अब ये जो वैल्वुलर टाइप का जो कैप्सूल है वो एक्चुअल में तीन टाइप का है, depending on the manner of dehiscence. पहला है लॉक्यूलिसिडल कैप्सूल। अब जैसा नाम ही आपको बता रहा है लॉक्यूलिसिडल, यानी कि लॉक्यूल्स के अंदर होगा स्प्लिटिंग। तो ये मैंने लिया है उस फ्रूट का हॉरिजॉन्टल सेक्शन और वहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ कि कैसा होता है स्प्लिटिंग। यह है सपोज एक्सिल और ये बन रहा है अब इसके अंदर कंपार्टमेंट, क्योंकि ये मल्टीलॉक्यूलर है, है ना।
सेप्टम रेड कलर से मैंने ड्रॉ किए हैं और ये ब्लैक कलर से उस फ्रूट की जो वॉल है वो है। तो ये हर एक है लॉक्यूल और ये अंदर ब्लू कलर से एक्सिल और ये रेड कलर से है सेप्टा, और इस सेप्टा के वहीं अटैच्ड है आपके सीड्स एक्सिल पर, सेप्टम पर। तो अब लॉक्यूलिसिडल में क्या होता है, इस जो लॉक्यूल यानी कंपार्टमेंट की जो बाहरी वॉल होती है वहाँ पर लॉन्जिट्यूडनल स्लिट बनेंगी यानी क्रैक आएगी और वहाँ से वो सीड बाहर निकल सकते हैं। तो कुछ इस तरह से दिखेगा वो। अब दूसरा है सेप्टिसिडल कैप्सूल। तो ये भी इसका जो नाम है वही एक्सप्लेन कर रहा है। सेप्टिसिडल मतलब सेप्टम के ऊपर बनेंगे यहाँ पर लॉन्जिट्यूडनल स्लिट। अब ये रेड कलर से फिर से हमने सेप्टम बनाए और यहीं पर अटैच्ड है आपके सीड्स सेप्टम पर। तो ये जो रेड कलर की सेप्टम है वो वहाँ पर स्लिट आएगी तो वो क्रैक दिखेगी यहाँ पर, और ये कुछ ऐसा हो जाएगा अब। तो दोनों केस में देखिए यहाँ पर स्लिट बनी थी on the outer wall of the locule और seeds remain attach to the septum और एक्सिल। यहाँ पर जो सेप्टम थी उसके ऊपर आ गई है slit and seed remain attach to the septa, right. ये हो गया सेप्टिसिडल। अब तीसरा है सेप्टिफ्रजल कैप्सूल। सेप्टिफ्रजल कैप्सूल में क्या होता है, the slit occur either on the locule और on the septa, but the seed remain attach to the axil, not on the septa. तो जैसे कि ये वो लॉक्यूल की वॉल है, यहाँ पर एक्सिल है और सीड्स जो है इस एक्सिल को जुड़े हैं। इन दो टाइप्स के अंदर सीड्स जो थे वो जाकर जुड़े थे सेप्टा को। सेप्टा पर स्लिट बनी, फिर भी जो अंदर के सेप्टा है वहाँ पर जाकर जुड़े हुए थे सीड्स। यहाँ पर अब जो सीड है they are attached to the central column and the split may appear either on the walls और ऑन द सेप्टा। तो ये है फर्क इन तीनों के अंदर। ये तीनों भी है वैल्वुलर कैप्सूल, राइट।